राधे राधे दोस्तों आप लोग कैसे हैं उमिद करते हैं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्थ होंगे, अनपुर्णा कीच्ण टिप्स में आप लोगों का स्वागत है आईए आज की रेश्पी नवरात्री स्पेशल रेश्पी है चाय के साथ खाने वाला फलहार बनाने जा रही हूँ ये देखिए मखाना है इसको गी में तलेंगे पहले और ये मंफली है कडाई में गी डाल देंगे गरम होने के लिए पहले मखाने को तलेंगे तब कुरकुरा अच्छा होगा मखाने में जितना भी गी डालेंगे सोक जाता है बहुत ही अच्छा कुरकुरा होता है अच्छे से ज़्यादा गी डालके अधी तलेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है ऐसे तो थोड़ा ही घी में भी भुना जाएगा तो देखिए इस तरह से नमक डालके इसको तल लेंगे मंफली के साथ इसको भूनेंगे तो नहीं भूनाएगा अच्छे से मंफली कच्चा ही रह जाएगा इसके बाद हम अमफली तलेंगे यह देखिए यदि ब्रत हो नव दिन का और चाय के साथ खाने के लिए इस तरह से बना के रख लें डबे में तो आप पूजा से उठने के बाद चाय के साथ यह अराम से खा सकते हैं नमकीन जीज और यह आलू है देखिए एकदम भुजिया की तरफ कट करके रखे हैं छोटी छोटी जीरा और मर्चा के तड़का दे देंगे घी में पहले ममफली दो मिनट तक तल लेंगे अच्छे से अंदर तक बून जाए कुरकूरा हो जाए तो इसे आलू को डाल के इसको भूनेंगे कॉमाच पे यह देखिए फिर नमक मिला देंगे आलू ममफली और यह मखाना ममफली चाहिए